नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। मेरा नाम है राकेश और आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ के, अ, मैथ बुक सीबीएसई से बोर्ड से लिया गया है। पेज नंबर 245 है। एक्सरसाइज 13.1 सरफेस एरिया वॉल्यूम से ये क्वेश्चन लिया गया है। स्टूडेंट, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये क्वेश्चन नंबर 7 है और क्वेश्चन में पढ़ता हूँ और देखता हूँ इसमें क्या-क्या पूछा गया है। A tent is in the shape of cylinder. देखिए सिलेंडर मतलब है ना ये वाला shape, surmounted by a conical top. Conical मतलब होता है कोन, ऐसा शेप है ना, आइस क्यूब जैसा जो आइस के फॉर्म में होता है या फिर जोकर की कैप जैसा। आगे बढ़ते हैं। Uh, if the height and the diameter of the cylindrical part are 2.1, देखिए यहाँ पर जो वैल्यू दी गई है तो पहले अगर हाइट बोला है तो पहली वैल्यू हाइट की होगी, बाद में डायामीटर बोला है तो दूसरी वैल्यू डायामीटर की होगी। ऐसा पता चलता है रिस्पेक्टिवली से। रिस्पेक्टिवली का मतलब होता है यहाँ पर क्रमानुसार, है ना, जो पहले बोला उसकी वैल्यू पहले, जो बाद में बोला उसकी वैल्यू बाद में। And the slant height of the top is 2.8 metre. तो यहाँ पर स्लेंट हाइट दिया है, तो देखिए स्लेंट हाइट माने ये जो तिरछी वाली, अ, लेंथ होती है इस कोन की, ये होती है। Slant height stand for L is equal to 2.8 metre, ठीक है। Find the area of the canvas used for making the tent. अब आपने शादी विवाह में बहुत सारे टेंट देख रखे होंगे, ठीक है। कुछ, अ, रेक्टेंगुलर फॉर्म, क्यूबॉइडल फॉर्म में होते हैं, कुछ सर्कुलर फॉर्म, सिलेंड्रिकल और कोन फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो find the cost of the canvas of the tent at the rate of R S 500 per metre square. 500 रुपया एक मीटर जो टेंट लगाने का लगेगा। तो note that the base of the tent will not be covered with canvas. Base का मतलब जैसे सिलेंडर है ना, तो आप लोग अगर शादी विवाह के मंडप में गए होंगे तो क्या नीचे भी टेंट का कपड़ा लगा रहता है? नहीं, नीचे कालीन वगैरह लगी रहती है जहाँ पर आपकी कुर्सी होती है, मतलब हम सिंपली बोले तो ज़मीन लगी रहती है। तो यहाँ पर कपड़ा कहाँ कहाँ लगता है? सिर्फ सिर्फ आपके, आ, आर, आ, किनारे और ऊपर, ठीक है। तो इसका मतलब हमें सिलेंडर का तो सबसे पहले सी एस ए फाइंड करना होगा, ठीक है, सिलेंडर का सी एस ए फाइंड करना होगा और फिर कोन का सी एस ए फाइंड करना होगा और इन दोनों को जोड़ देना होगा। फिर हमें पता चलेगा कि कितना मीटर कपड़ा लग रहा है और उतने कपड़े की जो कॉस्ट है वो कितनी आएगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर solution. Given that the height of the cylinder तो सिलेंडर की जो हाइट है वो दिया गया है 2.1 मीटर। अब देखिए, आप वैल्यू को डेसिमल भी रख सकते हो, लेकिन मैं वैल्यू को फ्रैक्शन में रखना पसंद करता हूँ, क्योंकि फ्रैक्शन वाले जो वैल्यू होते हैं वो काटने में आसान होते हैं। तो मैं यहाँ पर जो पॉइंट के बाद वन एक डिजिट है डेसिमल के बाद, तो मैं यहाँ पे टेन मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, तो ये हो जाएगा twenty one by ten metre, ठीक है। इसी प्रकार से जो डायामीटर दिया हुआ है सिलेंडर का, तो सिलेंडर का जो डायामीटर दिया है वो फोर मीटर दिया है। मैं अभी यहाँ से रेडियस फाइंड करूँगा सिलेंडर का, और जो रेडियस सिलेंडर का होगा वही रेडियस कोन का भी होगा, ठीक है। क्योंकि आप देखते हो कि मान लो नीचे उन्होंने जो टेंट वाले होते हैं आपके यहाँ शादी विवाह या किसी भागवत वगैरह में या किसी भी फंक्शन में टेंट लगाते हैं, तो उसका जो डायमीटर वो अलग-अलग थोड़ी होता है, सेम सेम होता है ना। तो यहाँ पर जो रेडियस होगा कोन का वो भी इतना ही होगा, आर कोन, ठीक है। अब यहाँ से हमें ये पता करना है जो सलेंट हाइट दिया हुआ वो भी दिया हुआ है किसका, कोन का सलेंट हाइट दिया हुआ है एल। सलेंट हाइट को हम कोन से रिप्रेजेंट करते हैं और ये दिया गया है 2.8 मीटर। अगेन ये डेसिमल में है तो मैं इसको फ्रैक्शन में राइट कर लेता हूँ, 28 बाई टेन। फर्दर मैं इसको टू से डिवाइड कर लूँगा तो ये आ जाएगा 14 बाई फाइव मीटर, ठीक है। अब यहाँ से हमने सारी वैल्यू यहाँ पर राइट कर ली है। अब देखते हैं कि सबसे पहले कपड़ा कितना लगेगा ये फाइंड करते हैं, ठीक है। The area of the canvas, so for the area of canvas is equal to CSA of cylinder plus CSA of cone, ठीक है। तो यहाँ से फर्दर जो सिलेंडर का सर, कर्व्ड सरफेस एरिया होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, नहीं सॉरी, इसका जो फार्मूला होता है वो होता है टू पाई आर एच, और जो कोन का होता है वो होता है पाई आर एल, ठीक है। अब यहाँ से आप अगर देखो तो पाई आर और पाई आर दोनों में कॉमन है, आप कॉमन कर लो। ध्यान रखना स्टूडेंट, आप चाहो तो यहाँ पर भी वैल्यू पुट कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पहले फार्मूले को अच्छे से ड्राइव कर लो। उससे क्या होता है कि आपका कैलकुलेशन कम हो जाता है और कट करने में भी आसानी होती है। तो जैसे मैं यहाँ पर पाई आर कॉमन कर लेता हूँ। तो यहाँ से अगर आपने पाई आर कॉमन कर लिया तो ब्रैकेट के इनसाइड में बचेगा टू एच प्लस एल। आप चाहो तो इस फार्मूले को रिमेंबर भी कर सकते हो, फर्दर आपको यूज़ करने में आसानी होगी। देखिए मैंने ये फार्मूला आपके लिए जानबूझ करके बनाया है, आपको यह फार्मूला लर्न हो तो आप डायरेक्ट पुट कर सकते हो, ठीक है, उससे आपका टाइम बचेगा और कैलकुलेशन भी ईजी रहेगी। अब मैं यहाँ पर वैल्यू पुट करूँगा। देखिए अब हम इस फार्मूले में और कुछ नहीं कर सकते तो सिंपली वैल्यू पुट कर देते हैं। पाई की वैल्यू कितनी होगी, twenty two upon seven, R की वैल्यू आपने टू फाइंड किया है, टू इंटू एच की वैल्यू कितनी थी, यहाँ पर चल के वापस देख लेते हैं। एच की वैल्यू है आपकी ट्वेंटी वन बाई टेन और एल की वैल्यू है फोर्टीन बाई फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा twenty one by ten, fourteen by five. अभी देखिए ये क्या है ना, ये फ्रैक्शन के फॉर्म में है, इसको हमें सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखिए टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, ये कट गया। फर्दर ट्वेंटी टू में टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी फोर अपान सेवन मिलेगा। ट्वेंटी वन देखिए यहाँ भी डिनोमिनेटर में सेम सेम है, यहाँ भी डिनोमिनेटर में सेम सेम है, तो जब डिनोमिनेटर में सेम सेम होता है तो वैल्यू को हम एज इट इज राइट कर लेते हैं। Twenty one plus fourteen add करेंगे तो क्या आएगा वो देख लेते हैं। Forty four into one plus four five, two plus one three upon seven into five. अभी सेवन फाइव जा कितना होगा, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव वन जा फाइव, रिमेनिंग आपके पास बचेगा फोर्टी फोर। तो यहाँ पर जो आपका एरिया बचेगा वो 44, चूंकि एरिया है तो जो यूनिट लगाएंगे, मीटर दिया हुआ है पहले से, तो हम मीटर का स्क्वायर लगाएंगे। क्या लगाएंगे, मीटर का स्क्वायर। अभी यहाँ पर तो हमारा एक आंसर आया कि जो कैनवास का एरिया लगेगा रिक्वायर्ड वो होगा 44 मीटर स्क्वायर, ठीक है। अभी फर्दर क्या करना है, हमें इसकी कॉस्ट फाइंड करनी है। तो कॉस्ट क्या दिया गया है, now for the cost at 500 rupees per metre square. देखिए एक मीटर की जो कास्ट लग रही है वो पाँच सौ रुपये लग रही है, तो एक मीटर स्क्वायर की जो कास्ट लग रही है वो पाँच सौ रुपये लग रही है। तो 44 मीटर स्क्वायर की जो कास्ट लगेगी वो कितनी लगेगी, तो उसमें हम एक की कॉस्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब 500 से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए ऐसा कोई नंबर जिसके आखिरी में जीरो जीरो आया हो तो आपको जितने जीरो आए हैं उतने ऐसे आराम से लगा देना है बिना कुछ सोचे समझे। फाइव फोर जा कितना होगा, देखिए ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव फोर जा कितना होगा ट्वेंटी, टू कैरी कर लेंगे, अगेन फाइव फोर जा कितना होगा ट्वेंटी और प्लस टू ट्वेंटी टू। इस प्रकार से हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, आंसर आएगा ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पर हम आंसर क्या राइट करेंगे वो देख लेते हैं ना। So the cost For 44 metre square canvas the cost, sorry यहाँ पे मैं दा लिखना भूल गया, the cost for 44 metre square canvas is 22,000 rupees. ठीक है, तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा स्टूडेंट इस क्वेश्चन का। उम्मीद करता हूँ कि मैं इस वीडियो में मैं आप लोगों को समझा पाया हूँ। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेके अब मिलते रहेंगे, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।